नमस्कार मैं रभुनात प्रशाद दोहजार चोविश के लोकसभग का चुनाव परनाम चार जून दोहजार चोविश को जब आ रहा था दो फर वित्ते वित्ते पुरे देश नहीं यह समझ लिया कि अब गठवंधन की राजनिती का दौर शुरू हो गया है किसे ने कलपना नहीं की थी कि भारती जनता पाटी जो 400 और 370 का नारा दे रही थी वो सारे सपने हवा हवाई सा भी थों गया भारती जनता पाटी दोहजार उनीस के प्रदर्शन से 63 सीटे खोकर नीचे आ गयी 240 पर और इंडिया आ गया 293 पर अब गठफंदन के राजिते का दौर सुरू हुआ है उसी तरह जैसे उनीस्व अन्ठान में से 2004 तक स्री अटलिवारी बाजपेई जी ने सरकार चलाई और 2004 से लेकर 2014 तक गॉक्टर मन महंसी ने सरकार चलाई इस सरकार के दो संबल स्री नितिश कुमार और स्री चंद्रबाव उन्यादू इन दोनों का जो इतिहास रहा है ये पुरे देश की जन्ता जानती है कि ये निश्चित तोर पर अपने अपने जो इनके एजन्टा हैं उनको वो निश्चित तोर पर बढ़ाने का प्रयास करेंगे और उसी समय बिवाद की इस्तिथी पैदा हो सकती है इसलिए इनके अस्थाइट का सब कुछ निर्भट करता है भारती जन्ता पार्टी की राजनिति को चुकि अभी इंडिये सरकार है ये मुदी सरकार नहीं कही जाएगी ये इंडिये की सरकार कही जाएगी और सबसे वरा उत्तरदाइत स्री नरेंद्र मुदी जी पर होगा कि पूरी भारतियय जयनतापाटी में उधासी जाई भी थी परन्तु मानिय प्रधानमंत्री जी भारतिय जयनतापाटी के किंडरी कारिया ले गए और वहाँ पर जो उन्होंने अपना संबोधन किया उन्होंने जै जगन्नात के साथ उद्गोश किया। जै स्रीडाम जो भारती जनता पाटी का हिंदुत का स्लोगन था राजनितिक स्लोगन कहिए। वो मन्य प्रधान मंत्री जी ने भुला दिया। लगा कि जैसे चुकि उरीशा में 21 में 20 सीट लोग स्वाकी मिल गई है। इसलिए वो गदगद हैं। चुकि अगर वहाँ पर वो इस्थिति नहीं आती तो भारती जनता पाटी का करा 230 के नीचे आ जाता। ये तो भड़ा हो गुजरात, मत परदेश, 36 गर, दिल्ली, हिमाचल परदेश और उत्राखंड का कि भारती जनता पाटी को इन्हों ने इन राजियों ने बचा लिया। स्री राहुर गांधी जी और कांग्रेस पाटी को इन्हीं राजियों में बहुत ही करी मेहनत की जुगरत है अगले 5 वर्स तक और जहां पर इंको सीटे मिली है इंडिया गटवंधन की पारजियों को अपने अपने राने छेत्र को बचाया रखने का प्रयाश करेंगे और देश की रजनती में देश के संसदिय लोग तंत्र के हित में हुआ है गटवंधन की भारत की भूमी अब नहीं चाहती भारत की जनता अभी यह नहीं चाहती कि एक पार्टी की बहमत वाली सरकार हो जिससे कि ये लोगों ने भूगता है कि किस तरह से एक पक्षी है शंसत काम कर रहा है और ये जो जैस्री नाम का नारा के बदले जैस जगनात का धार्मी को दोश हुआ वो सोचने के लिए बात करता है कि क्या भारती जनता पाटी जल्दी इस बात को बदल देगी और उसका कारण सिर्फ ये होगा कि उत्तर प्रदेश जो उनकी हिंदुत की एक प्रियोग भूमी रही अयोध्या कासी मतुरा उस भूमी में उत्तर प्रदेश की जनता ने धर्मनिर पेख्षता की आवाज को बिलंद किया और भारती जनता पाटी को 62 के बदले 33 पर समिट दिया और सबसे बरा जटका ये लगा कि जहाना 22 जनवरी को प्राण प्रतिश्चा हुई राम मंदिर में अयुद्या में वहां के बरवोले सांसत स्री लल्लू सिंग जिन्होंने सम्विधान को बदलने की बाद गई थी उनको समाजबादी पार्टी के विधायक स्री अवधेश प्रसाद पार्सी जो अनों सुचित जाती साते हैं और वो सामान से थी उस पर मोरे कराड़ी सिकस्त शायद मानिय प्रधान मंत्री जी ने जैजगन नात का उद्गोश इन्ही कारणों से किया हुगा दूसरी तस्वीर ये जो आई के साथ जून को जब संसदी जदल के बैठक चल रही थी एक संसद वाली पार्टी के शनरक्षक स्री जिता नामा जी और अध्यक्ष स्रीवती अनुप्रिया पटेल मंचा सीन थी उनको बोलने का भी अफसर मिला लेकिन राष्टे योकदल के अध्यक्ष स्रीजेंत चौधरी नीचे दूसरी पंति में बैठे होगे थी उनको बोलने का भी अफसर नहीं मिला क्या सिर्फ इसलिए कि जाट समाज ने जो बहुत ही स्वाभिमानी जाती मानी जाती है किसान जाती मानी जाती है उन्होंने बह कि आठ जून को एक बयान कहिए कि आया है पुर्व उपराष्ट्रपती स्री विंकैयान एडू साव का जो भरती जनतापटी के राष्टी अध्यक्ष पिरा चुक है उन्होंने कहा कि इस बार का जो लोकसमा का जनादेश है वो सभी पार्टियों के लिए क्विशे संदेश दे गया है उन्होंने याद किया महात्मा गांधी और डॉक्टरामबेटकर की नीतियों को और इस पर चलने की सरा दी कास जब यह उपराष्टपती थे और पधेन सभापती थे राजय सभा के अगर उस समय उन्होंने इसी भावना के तहट सर्दन का संचालन किया होता तो ह एक पक्षी जो लगात पुरी देश की जनता को की काम हो रहा है इसमें एक रोक लगती है फिर दूसरी तरफ एक बयान आया अरिशस के नियता प्रशित व्यक्ति स्रेडाम माधव जी का उन्होंने महत्मा गांधी जी को याद किया कि वो मिला जुला कर चलने वाले वो पहल देश है वह विनमरता के लिए है सिष्टता के लिए है मैं करना चाहता हूं एक भारत के नागरी के रूप में कि क्या स्री राम माधव सहीत आरेसिस के सभी लोग बरियन लोगों को इस बात का आभास नहीं था कि 2014-2024 तक सरकार किस धंग से काम कर रही थी यहां विपक्ष क कि आवाज किस तरह से दवाई जा रही थी चाहा हो सदन हो या सरक हो किशानों की आवाज कैसे दवाई जा रही थी मजदूरों की आवाज कैसे दवाई जा रही थी संब्धानिक संस्थाओं को किस तरह से प्रभावित किया जा रहा था और खिंद्रिये एजेंसियां जो प आरत देश वसुधैव कुटमब कमपक की निती पर चलेगा और इस बार का जो जनादेश है वो पूरे देश की जनता ने धार्मिक नफरत के दुर्द जनादेश दिया है और उनों जनता का यह नणने है कि हिंदू मुस्लिम सिख्षाई सभी धर्मों के लोग सभी संस्कृति समाज को बांटने की कोशिस नहीं की जाए और मैं उमीद करता हूं कि भारती जनतापार्टी को कुछ अहम मुद्दे चाहे वो राष्ट्री अस्तर पर जातिगत घंणा कराने का सवाल हो और कानून में रदो बदल कर जो 50% कैप है रिजर्वेशन पर इसको हटाने की करवाई तुरत करनी चाहिए और अगनी वीर योजना जो युवाओं से और देश की सुरक्षा से जुगा हुआ है अगनी वीर योजना की समिक्षा होनी चाहिए और सभी जो सता रूट दल के घटक हैं उनके विचार तो लिए ही जाए विपक्ष के भी विचार लिये जाने चाहिए और आगे हम उम्मीद करें कि संसद भी निस्पक्षता से जो भी लोग सभात द्यक्ष्ण वो चलाएं जो भी रजसभा के सभापती हो चलाएं यह हमारे देश के इत्मे हैं संसदी अब तक मेरे चनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब करें बेल आइकन को स्टच करें ताकि मेरे हर आने वाले वीडियो का नुट्फिकेशन आपको तुरत मिल जाए आप सभी लोगों के लिए सुख होना है धन्यवाद जैनि